Aditya chopra के स्टेटमेंट पर फूटा urfi javed का गुस्सा, बोली ये बड़ी बात। इंडस्ट्री की फैशन क्वीन urfi javed अक्सर अपने अजीबोगरीब आउटफिट्स को लेकर लाइमलाइट में आ जाती हैं। उर्फी अपने बेबाक स्टेटमेंट्स के लिए भी जानी जाती हैं। अब हाल ही में urfi javed ने उदय चोपड़ा को लेकर Aditya chopra के दिए गए स्टेटमेंट पर रिएक्ट किया है। दरअसल आदित्य ने द रोमांटिक्स शो में उदय चोपड़ा को लेकर कहा था कि वो यश चोपड़ा के बेटे होते हुए भी एक स्टार के रूप में अपना करियर नहीं बना सके। आदित्य ने कहा था, मेरा भाई एक एक्टर है, लेकिन वो बहुत ही सक्सेसफुल एक्टर नहीं है। वह सबसे बड़े फिल्म डायरेक्टर में से एक का बेटा है। वह इंडस्ट्री के बड़े मेकर्स का भाई है। वाईआरएफ जैसी कंपनी कई नए लोगों को लॉन्च करती है, लेकिन हम अपने ही घर के मेंबर को स्टार नहीं बना पाए। Aditya chopra ने आगे कहा, ऐसा इसलिए क्योंकि ऑडियंस ही तय करती है आखिर किसका करियर बनेगा और किसका नहीं। अब Aditya chopra के इस स्टेटमेंट पर urfi javed ने रिएक्ट किया है। उर्फी ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट शेयर करते हुए Aditya chopra को जमकर लताड़ लगाई है। उन्होंने लिखा, इस स्टेटमेंट में मौजूद सरासर अज्ञानता मुझे बहुत परेशान कर रही है। नेपोटिज्म सक्सेसफुल के बारे में नहीं है, बल्कि मौकों को लेकर है। उदय चोपड़ा ना तो अच्छा दिखता है और ना ही एक अच्छा एक्टर है। वहीं urfi javed ने आगे कहा, उनकी फिल्म पर्दे पर बुरी तरह से पिटी है, लेकिन बावजूद इसके उन्हें काम मिलता रहा। अगर उदय के नाम के आगे चोपड़ा नहीं बल्कि चौहान होता तो उनकी पहली फिल्म फ्लॉप होने के बाद उन्हें कोई भी चांस नहीं दिया जाता। क्या आप सभी लोगों को ऐसे ही नेपोटिज्म का सहारा देंगे? urfi javed के इस पोस्ट पर लोग खूब रिएक्ट करते हुए भी नजर आ रहे हैं और अपने रिएक्शंस दे रहे हैं। आपको बता दें कि actress urfi javed Bigg Boss OTT की फेमस कंटेस्टेंट है। शो में एक्ट्रेस के अतरंगी आउटफिट्स की भी जमकर तारीफ हुई थी। वेल, आपका उर्फी के स्टेटमेंट पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।